पंजाब विधानसभा चुनाव नजदीक आते ही श्री गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी, उससे जुड़े गोलीकांड और ड्रग्स मामले गरमाने लगे हैं। सीएम बनने के बाद पहली बार कोटकपुरा पहुंचे चरणजीत सिंह चन्नी ने दावा किया कि इन सब के लिए बादल जिम्मेदार है। उन्होंने कहा कि मामला अभी कोर्ट में है, इसलिए मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, लेकिन इनको सजा जरूर मिलेगी। सीएम चन्नी की यह बात इसलिए अहम है क्योंकि बेअदबी और गोलीकांड की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम जांच कर रही है, जिसकी रिपोर्ट अभी आनी बाकी है। वहीं ड्रग्स के मामले में स्पेशल टास्क फोर्स की रिपोर्ट हाई कोर्ट में सीलबंद पड़ी है। सीएम चन्नी ने कहा कि फरीदकोट में हुए बेअदबी, उसके बाद बहबल कलां और कोटकपुरा में हुए गोलीकांड में बादल इसकी साजिश रचने वालों में मिले हुए थे। उन्होंने कहा कि यह गोलियां बेअदबी के विरोध में शांतिपूर्ण प्रदर्शन करने वालों पर नहीं बल्कि हमारे सीने पर चली हैं। आपको बता दें, अकाली दल पहले ही बेअदबी, गोलीकांड और ड्रग्स केस में उन्हें फंसाने की साजिश बता चुका है। उनका कहना है कि C M Channi, deputy C M Sukhjinder Randhawa, Punjab Congress प्रधान navjotsinghsidhu ने डीजीपी इकबाल प्रीत सहोता के साथ मीटिंग की, जिसमें इन दोनों मामलों के बाद परिवार और अकाली दल को फंसाने की साजिश रची गई है।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash टीवी और बेल आइकन दबाना ना भूलें।